नमस्ते मेरा नाव है विशाल तिवारी, सभी लोगों का स्वागत है इस लेक्चर में, केमिकल एकिलिब्रियम हम पढ़ने वाले हैं, आपको इस वीडियो में exactly quota classroom में जो पढ़ाई जाती है, प्लस इसमें NCRT की जो चीज़ें आपको पढ़ने आपके नीट के लिए केवल व इसिक्स क्लिए हो जाएंगे, केमिकल एकिलिब्रियम आज तक सुना भी नहीं होगा, तो सब एकदम smooth चलेगा इसमें, ठीक है न, और थोड़ा समय ने add-on की अपने पढ़ाई के तरीके, पढ़ाने के तरीके में, सो वो भी आपको feel होगा इसमें, है न, learn with fun, है न, learn with fun, कु दोस्तें, उन सब को बता दीजिया, और ये one of the best lectures होगा on YouTube, कोशिस इसी की जारी रहेगी, और best बनाने की कोशिस हमेशा जारी रहेगी, ठीक है, चलिए दोस्त, तो केमिकल एकिलिब्रियम में, सबसे पहले जानना है, काम की बात क्या है, syllabus में क्या आएगा, ठीक है, एकदम और देखिए, जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो आप comments में नाब easy रहे, जब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, तो simple सुने, और जब मैं आपको खुद time दूँगा, खुद आपसे पूछूँगा, तब आप comment करिएगा, क्योंकि जब आप comment करेंगे मेरे पढ़ाने के द दिखिए, आप दूसरों के lecture notes पे वो मत रखिए, अपने आपको rely मत करिए, कभी फाइदा नहीं करता है, खुद के notes बनाईए, खुद के हाँच चलाईए, थोड़ी मेहनत करिए, और जरूर सफलता मिलेगी, ठीक है दोस्तों, चलिए, तो start करते हैं अपना lecture number one, क्या-क्या पढ़ना होता है chemical equilibrium में, तो सबसे पहली चीज जो आपको पढ़ना है, वो है chemical reaction और उसके types के बारे में, तो सबसे पहले दोस, types of reaction हम पढ़ेंगे, the first topic जो की chemical reaction में आएगा, उसमें, equilibrium में आएगा, फिर आपको मैं समझाऊंगा, कि equilibrium का मतलब क्या होता है, what is the meaning of equilibrium, ठीक है द of mass action और फाद, शायद, आज हम law of mass action तक पहुँच जाएं, ठीक है, बहुत अच्छा, बहुत conceptual, बहुत easy है, और ध्यान रखेगा, इसमें सवाल आते हैं, और आइनिक equilibrium में आपको help करेगा, चलिए, law of mass action के बाद, types of equilibrium constant, types of equilibrium constant, यह आपको पढ़ना है, इसके बाद, types के बाद characteristic of equilibrium constant, तो आपको the second, sorry, इसके बाद वाला जो topic होगा, वो characteristic of equilibrium constant आएगा, और यह भी आपके पास बहुत important होता है, दोस्त इसमें, इसके application के बारे में भी बात करेंगे, कि equilibrium constant की application क्या होती है, और अगर आप NEET 2021 के सवाल उठाएं, 2020 वाला सवाल उठाएं, तो फिर application वाल है, ठीक है, उसके बाद दोस्त, application of law of mass action, उसके बाद application of law of mass action, तो आपके पास law of mass action का application है, दूसरा degree of dissociation है, next is degree of dissociation, उसके बाद last topic यहाँ पर पढ़ना है दोस्त आपके पास, Lee Shatelier Principle, Lee Shatelier Principle, देख पा रहे हैं कि बहुत ज़्यादा बड़ा topic नहीं है, बहुत ज़्यादा बड़ा chapter नहीं है, और पढ़की enjoyment लगेगा, मज़ा आएगा, chemical equilibrium में फाइदा करेगा, kinetics में फाइदा करेगा, आगे जाके thermodynamics में फाइदा करेगा, और ये चीज़ें आपको कुछ तीन महत्वपुर्ण चीज़ें बोलने वाला हो, वो तीन लेटर्स नहीं, जो आप सोच रहे हैं, तीन महत्वपुर्ण चीज़ें मैं आप से पूछने वाला हो, कि आखिर एक reaction क्यों होता है, आखिर ऐसा क्यों होता है, वही मैं पूछ रहा हूँ, आखिर एक reaction क्यो होता है और दूसरा रियक्शन और अगर रियक्शन होता है तो कितने हद तक होता है अगर रियक्शन होता है तो कितना होता है और तीसरा कुश्चन है कि कितनी तेजी से होता है आखिर एक रियक्शन क्यूं होता है और दूसरा कुश्चन है कितने हद तक होता है या कितना होता है और तीचरा कितनी तेजी से होता है जो से पहला कुश्चन है कि आ खीर एक रेक्शन क्यूं होता है ये मतलब ये इसका एंसर दैजी से होता है कि इसका एंसर अंदर तो यह तीन डिफरेंट चैप्टर हैं वो तीन महात्वपूर्ण सवाल कौन है बेटे पहला आखिर एक रियक्षन क्यों होता है थर्बोडाइनमेक्स में आखिर अगर रियक्षन होता है तो किस हद तक होता है कितना प्रोड़क्ट बनता है कि यह पढ़ेगे हम केमिक प्रोड़क्ट किस अमाउंट में बनता है प्रोड़क्ट ठीक है चलिए इससे पहले कि मैं आगे बढ़ाओं मैं एक एक्जैम्पल आपको देना चाहता हूं माल लीजे बेटा यह वही वाला मैं टब बना रहा हूं तब समझते बेटा तब जिसमें वह वाला टब बनाता ह अगर आप गाउं से हैं तो आपने यह नहीं देखा होगा ठीक है मुझे लगता है कि आप लोग शहर में आ चुके होंगे मेरा गाओं का बतलब समझते हो जंगल जाड़ी में रहने वाले लोग तो आप नहीं होंगे मुझे लगता है इसी में माल लिजे कि आपको नहलाया जाता होगा माल लिजे दोस्त ये पहले खाली है ठीक है चली अच्छी बात है और मैंने यहाँ पर एक नल लगा दिया मैंने क्या लगा दिया दोस्त यहाँ पर वियानक तरीके से अमेजिंग तरीके से मैंने यहाँ पर नल लगा दिया ठीक है यहाँ पर जवर्दस पानी आ रहा है इस पानी आने का रेट जो है बेटे वो 0.1 ml पर सेकंड है इस पानी आने का रेट क्या है? 0.1 ml पर सेक्ड, क्या होगा? थोड़ी और देर बाद क्या होगा और पानी भरेगा थोड़ी और देर बाद क्या होगा और पानी भरेगा थोड़ी और देर बाद क्या होगा और पानी भरेगा भरता जाएगा भरता जाएगा भरता जाएगा माल लीजे महराज, मैंने क्या किया, यहाँ पर फिर से एक क्या कर दी वहाईजाब, एक और हमने यहाँ पर opening hole कर दिया, कोई बदमाश बचा आया और बदमशायतानी थे यहाँ पर hole कर दिया, और coincidence देखिए, जितनी rate से पानी आ रहा है, उसी rate से पानी जा रहा है, क्या होगा आपको क्या दिखाई देगा, अरे सर, पानी भर चुका है, अगर माल लीजे, यहाँ पर यह बंद होता, यहाँ पर hole नहीं होता, तो पानी का level बढ़ता, लेकिन चुकी hole है, तो दोस्त, जिस rate से आ रहा है, उस rate से जा रहा है, पानी का level से होगा, ऐसा लगेगा, कि पानी क level रुक सा गया है, थम सा गया है, ठेर सा गया है, रुका नहीं है, ठेहरा नहीं है, थम सा गया है, ठेहरा नहीं है, ठेहरा नहीं है, ठेहर चुका है, तो उसी आपको लगता है, बट जो रुका नहीं होता है, ठेहरा नहीं होता है, ठेहरा नहीं होता है, ठेहरा नहीं होता ह समझा रहे हो chemical in क्या है ऐसा लग रहा है फिपानी लेवल सेम है क्यों से लग dispers से इनलेट है उसी एट से आउटलेट है कि जिस रणे रहा रहा है उसे छिस तो पानी के लेवल उतना ही रहेगा ना बढ़ेगा न मर गभा तो ऐसा लगेगा कि पानी का लेवल ठहर गया है, रुक गया है, थम गया है, ऐसा लगेगा कि रुक सा गया है, ठहर सा गया है, थम सा गया है, बट चीज़े बड़ी नॉर्मल है, मेरे दोस्त, रुका नहीं है, पानी आ रहा है, पानी जा रहा है, पानी का लेवल लग रहा है कि सेम है बट जो मतलब आप समझ गए ना चीज़ों को कि पानी का लेवल सेम रहेगा लेकिन ऐसा नहीं है कि पानी का आना और पानी का जाना कम हो गया पानी आ भी रहा है पानी जा भी रहा है ऐसा लग रहा है कि सब कुछ रुक सा गया है रुका नहीं है फिर द्यान रियेक्शन होता रहेगा जिस रेट से आगे जाएगा उसी रेट से पीछे आएगा ऐसा नहीं रूक चुका है एसा लगेगा कि रियेक्शन थम सा गया है रूक सा गया है लेकिन reaction रुका नहीं है, reaction थमा नहीं है, reaction ठहरा नहीं है क्यों ऐसा लग रहा है आपको क्योंकि जिस rate से आगे जा रहा था, उसी rate से पीछे आ रहा है reaction इसी को equilibrium कहते जिस rate से ऊपर से पानी आ रहा है, उसी rate से पानी जा रहा है ऐसा लग रहा है कि पानी का लेवल सेम है बन पानी आ भी रहा है पानी जा भी रहा है इसी को एकलिब्रियम कहते है इस एक्जम्पल को ध्यान रखेगा कि पानी रुका नहीं है पानी आ भी रहा है पानी जा भी रहा है ऐसा लग रहा है कि पानी उत नहीं है ऐसा लग रहा है, होता नहीं है पानी रुका नहीं है, पानी चल रहा है फिर भी पानी का लेवल सेम है, यही equilibrium है ठीक है जी, समझ में आया होगा थोड़ी बहुत चीज है आईए, equilibrium का हम definition लिखते है chemical equilibrium की definition लिखते है और यह मैं guarantee देता हूँ कि एक बात उस chemical equilibrium के definition की समझ नहीं आएगी लेकिन घबराना नहीं है, लिखना जरूरी है क्योंकि जब revise करेंगे तो वो काम आएगा और आगे जाके बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा आए, chemical equilibrium का definition guaranteed है कि नहीं समझ आएगा, लेकिन लिखना जरूर है आये दोस्तों, chemical equilibrium का definition ये आगे जाके समझ आएगा, अभी नहीं समझ आएगा लेकिन फिर भी कोशिस करते हैं समझने की जितनी जादा हो सकती है ये chemical equilibrium क्या होता है the state of system the state of system वो moment, वो च्छन जिस पे लगे कि भाई साहब सब कुछ तुना सुना हो गया है इसी को हम क्या बोलते हैं दोस्तों, equilibrium so the state of system at which at which all miserable all miserable properties at which all miserable properties of the system all miserable properties of the system like pressure, temperature, concentration like pressure, temperature, concentration कॉमा कलर, कॉमा मोल, कॉमा डेंसिटी एक्सेक्ट्रा बिकम्स कॉंस्टेंट फिर समझेगा ऐसा लग रहा है कि सब कुछ कॉंस्टेंट हो जा रहेगा, लेकिन reaction चलता रहेगा, रिजिस रेट से आगे चलेगा, उसी रेट से पीछे चलेगा इसलिए लगता है कि सब कुछ कॉंस्टेंट हो गया, ठीक है न, it's called equilibrium ये हमने equilibrium की definition लिखी है, chemical equilibrium बाद में आएगा, आप इसको equilibrium कर दे, ठीक है, chemical equilibrium तो भी बाद में आगा, भी तो introduction ले रहे है आप देखिए, equilibrium को समझने के लिए, कुछ basic concepts का समझना बहुत ज़रूर है, equilibrium को समझने से पहले, कुछ basic concepts को हम समझ लेते हैं, तो अब जाके equilibrium स्टार्ट करें, तो मजा आएगा आएगे, पहले basics cover करते हैं, so let's cover the basics आएए, हम बात करते हैं, chemical reaction की, chemical reaction क्या होता है कोई भी chemical change, कोई भी chemical change, उसको अगर हम symbolic representation देते हैं, यही होता है chemical reaction chemical reaction क्या होता है, chemical reaction होता है, it is a symbolic representation of a chemical change, it is a symbolic representation of a chemical change, जैसे nitrogen की जगह N लिख देंगे symbolic, oxygen की जगह O2 लिख देंगे symbolic, hydrogen की जगह H2 लिख देंगे symbolic, पाप समझ में आ रहा है, symbolic symbol का इस्तेमाल करके, आगर हम reactant से product बनता दिखाएं, इसी को chemical reaction कहते हैं, कोई नहीं reaction ही पूछेगा, लेकिन टाइप से बहुत इंट्रेस्ट है लोगों का, सबसे पहला जो हम टाइप डिसकस करेंगे, on the basis of physical, on the basis of physical state, on the basis of physical state, ठीक है न, तो physical state के basis पे हम chemical reaction को differentiate करते हैं, सबसे physical state के basis पे कौन कौन से parts होते हैं, तो सबसे पहला जो होता है दोस्त, उसको बोलते हैं homogeneous, और दूसरा जो chemical reaction का part होता है, उसको बोलते हैं homogeneous, अब homogeneous क्या है, heterogeneous क्या है, एक एक करके समझेंगे, प्यारे विद्यारतियों, बहुत प्यार से, बहुत इमानदारी से, समझदारी से, पढ़िएगा, चलिए, homogeneous क्या है, homogeneous कहता है, कि reaction के अंदर, सारे reactant and product, same phase में होने चाहिए, homogeneous कहता है, कि all reactant and products, all reactant and products are in same phase, all reactants and products are in same phase, इसी कौम क्या बोलते हैं, homogeneous, मतलब, जैसे foreign exam, अच्छा एक बात बताईए, सबसे पहले कि हम आगे बढ़े हैं, क्या आपको ये बात पता है, कि physical state or phase, same होता है या, different होता है, physical state or phase, same होता है कि different होता, homogeneous, heterogeneous, ये physical state के basis पर है, मैं कह रहा हूँ कि same phase है, इसका मतलब, सारे gases होंगे, यही आपके दिमाग में भी तो यही आ रहा होगा, कि सार जो सारे gases होंगे, उसी को बोल देते, जैसे मालीजी इसका example, इसका example, जैसे मालीजी यह है, 2HI gas, यह reversible reaction में, H2 gas प्लस I2 gas, अब आप कहेंगे कि सार यह देखो, सारे सेम फेज में है, बिटा यह सेम फेज में, आपको कैसे पता कि सेम फेज में है, यह सेम physical state में है, यह तो clear दिख रहा है, पेज और physical difference बहुत, पेज और physical state यह दोनों बहुत different चीज़े होती है, पहले इसको समझे, फिर homogenes, heterogenes पर जाएंगे, पेज क्या होता है, फिजिकल state क्या होता है, देखिए, जैसे माल लीजिए, मेरे पास यह पानी का bottle है, समझ गए है, पानी का bottle है, इसका मैंने, इसमें मैंने क्या किया, इसमें मिला दिया, और इसको जबरत गोल दिया, और गोलने के बाद, फिर हमने उसमें देखा, तो क्या आपको नमक दिखा है, नहीं देखेगा, क्या आपको चीनी दिखेगा, नहीं देखेगा, वो गोल चुका है, तो phase का मतलब होता है, जब हम physical statement differentiate ना कर कर पाएं और स्टाल्ट क्या था सॉलिड जाने के बाद स्वाल्ट भी लिक्विड यी दिखरा सब्ट अलग से सालीड फों मैं रहा है तो जब हम से स्टेट में डिफ्रेंशेशन ना कर पाएं इसी को हम कहते हैं दोस्त क्या पिस स्टॉल्ट था सॉलिड है सॉलिड रहेगा बट्व फेस ऑफ इस्टॉल्ट इसना लेक्विड ये लिकन अब पानी में मिलने के बाद वो लिक्विड हुचुका है पेस किसको मोलते हैं जब फि दिफरेंशेट में आप आप सारे आप सांस ले रहे हो तो वैसे फिजिकल स्टेट जिनको हम डिफरेंशेट नहीं रहे हैं उनको हम क्या बोलेंगे दोस्ट फैस अब देखेए इगसेज देखेए तो कितने सारे गैसे मिल जाएं आप डिफरेशिया नहीं कर सकतें को अलग-अलग नहीं कर सकते हैं बहुत ईए चल एट अ अधवह्र पॉसरसेस होता है त्वाइस अमोनिया गैसs ठीक है यह होगा आपके पास जैसे माल लीजे आपके पास है CH3COOH liquid प्लस C2H5OH liquid यह आपको मैं पढ़ाऊंगा यह esterification reaction होता है acid or alcohol मिलके यह esterification का एक पार्ट होता है वहाँ पे acid or alcohol मिलके ठीक है ना यहाँ पर बनेगा दो CH3COOC2H5 liquid प्लस H2O liquid देखिए मैं साब सारे के सारे liquid हैं इसलिए होमोजीनियस बोल दिये जाएंगे अब सारे ही liquid हैं हम डिफ्रेंशेंट नहीं कर पाएंगे इसी को हम कहते हैं phase तो जब same phase में हो तो क्या होते हैं वो होमोजीनियस but they are in different phase if reactants and products are in different phase if reactant and product are in different phase तो इसी को हम क्या बोलेंगे हेट्रो जीनियस जैसे calcium carbonate solid होता है जब मैं इसको break करूँगा तो मेरे प्यारे दोस्तों यह obviously है कि decomposition reaction C reversible तो नहीं होगा हाँ irreversible होगा CO solid plus CO2 gas यह एक ऐसा reaction है जिसमें तहब solid भी है और gas भी है तो एक से जादा जब आपके पास physical state आ जाते हैं इसी को हम heterogeneous कहलाते हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों N2 gas जो है वो O2 gas से मिलेगा और twice NO liquid बनेगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों यहाँ liquid और gas आ गये है heterogeneous आ गया है क्या बात समझ में आ चुका है अरे हाँ ना बोलना पड़ेगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों ammonia gas जो है वो H2 liquid से मिलेगा और आपके पास क्या बनेगा NH4OH gas NH4OH aqueous मिलेगा क्या बात समझ में आती है क्या बात समझ में आती है यह heterogeneous है तो homogenious समझ में आ गया heterogeneous समझ में आ गया physical state के basis पे chemical reaction को इंदो परकार में बाटा गया है अगर कोई doubt है तो ही comment में दिखना वरना चुप रहना है class में शांती चाहिए मैं बता रहा हूँ कोई comment यह YouTube lecture नहीं बनाना आपको इसको quota classroom समझना है ठीक है ना pre में मिल रहा है फिर भी आपको तवज्जो देना है क्योंकि ऐसा नहीं मिलेगा पे करके भी ठीक है ना चलिए दोस्तों यहां से आप heterogeneous reactions के बारे में homogenious reactions के बारे में आप पता कर पाएं है that's amazing, that's great हाँ, चलिए, अच्छी बात है अब आज आते हैं कि physical state के basis पे तो chemical reaction को बाट दिए दूसरा on the basis of heat second, type of chemical reaction का second part on the basis of heat heat के basis पे chemical reaction को आप बाट सकते हैं heat के basis पे chemical reaction को आप बाट सकते हैं left side में आपके पास क्या है endothermic reaction left side में आपके पास क्या है endothermic reaction right side में आपके पास क्या है exothermic reaction left side में आपके पास क्या है endothermic reaction right side में आपके पास क्या है exothermic reaction amazing endothermic और exothermic क्या होता है समझेगा हमारे पास reactant है जब तक हम energy नहीं देंगे रियक्टेंट को वो product बनेगा ही नहीं इसी को कहते endothermic endothermic क्या होता है the reaction in which heat is absorbed energy is absorbed इसी को क्या कहा जाएगा simple बासा में sir endothermic कहा जाएगा एक दम बच्चों की तरफ पढ़ाओंगा एक दम कोई मुझे ऐसा नहीं show करना कि मुझे बहुत आता है एक दम बच्चों की तरफ पढ़ाओंगा और जो काम की बाते पस वहीं पढ़ाओंगा उसी से selection होगा मैं आपको महान बनाने नहीं आया हूं मैं आपको डॉक्टर बनाने आया हूं फिर से आईएगा endothermic क्या कहते है a reaction in which heat is absorbed a reaction in which heat is absorbed तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों heat is absorbed का मतलब क्या होता है कि दोस्त रियक्टेंट को जब तक आप heat नहीं दोगे जब तक आप energy नहीं दोगे इप प्रोड़क्ट बनेगा heat बनेगा ही नहीं अच्छा एक बात बताईए तो सर अगर हम heat दे रहे हैं तो heat प्रोड़क्ट का energy जादा होगा कि reactant का energy जादा होगा बेटा chemistry में H का मतलब energy होता है डेल्टा H का मतलब changing energy होता है या enthalpy जिसको हम बोलते हैं तो H का मतलब energy आप समझेए अब मुझे बताईए जब मैं energy दे रहा हूँ तो obviously product का बढ़ेगा ना क्योंकि energy देने के बाद product बना है तो product की energy बहुत जादा होगी समझ गए तो दोस इसमें product का heat बहुत जादा होगा as compared to reactant का heat अच्छे एक बाद बताओ delta H क्या है delta H है product का heat minus reactant का heat बेटे महराज delta H greater than 0 है यह delta H greater than 0 है दोस यहाँ पर endothermic और exothermic की बात करते हैं the reaction in which heat is absorbed मतलब product का heat जादा है compared to reactant का heat heat जब माल लिए मैं यहाँ पर हूँ और मुझ में 100 kg का heat में absorb कर लिया अब मैं product बन रहा हूँ तो obviously मेरे अंदर 100 kJ add हो गया है ना तो product जादा हो गया है ना इसलिए product है इसलिए बोला जाता है इंडो थर्मिक में डेल्टा है जीरो आपको रटवाया जाता है इंडो थर्मिक डेल्टा है जिरो काहे प्रोड़क्ट जादा हो गया अब आरहा थीक यहां तक भी समझ आ गया सर ऐसा है reaction in which heat is released reaction in which heat is released जिसमें हीट हो रहा हो इसको हम क्या बोलेंगे एक सो थर्मिक रेक्शन अब रियक्टिंट है product तब बनेगा जब इसमें से कुछ हिसका मतलब क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ बेटे ऑफ रीप्रेंट इस ग्रेटर दिन हीट और प्रोडक्ट तो होता है फ्रोड़क्त होगा कि व्लम इस वजय नेग्टिव और जाएगा इसे लिए बोला जाता है इंडो थर्मिक पर डेल्टा एच नेगेटिव और डेल्टा एच पॉस्टिव पहली बार पढ़ रहोंगे सायद मतलब समझ रहोंगे पहली बार पढ़े तो बहुत बार रहे हैं क्यों बासमझ में आ रही है क्या इकुलिब्रियम का डेफिनीशन अगर आपसे कोई भी पूछे तो बोलिएगा ऐसा लगता है कि रियक्शन रुकसा गया है थमसा गया है ठहर सा गया है रुका नहीं है ठहरा नहीं है थमा नहीं है ऐसा लगता है कि रुक सा गया ठहर सा गया थम सा गया ऐसा होता नहीं है इसी को equilibrium कहते हैं अच्छा ऐसा क्यों लगता है क्योंकि जिस rate से आगे बढ़ता है reaction उसी rate से पीछे आता है reaction सो आगे जाने का rate पीछे जाने का rate चुकी बरा स्टॉप हो गया है स्टॉप होता नहीं है ऐसा लगता है कि पानी उतना है पानी आना जाना बंद नहीं हुआ है पानी आ भी रहा है पानी जा भी रहा है ऐसा लगता है कि पानी ठहर गया है रुक गया है थमसा गया है अरे बोलो बात समझ में आ गया है अगर बात समझ में रहा है जी ठीक है ना चलिए सर ऐसा है कि सर मैं इसको ऐसा लिखना चाहता हूं आर का मतलब रियक्टेंट में हीट देंगे तभी तो प्रोड़क्ट होगा क्या यहां तक कोई दिक्कत रियक्टेंट में हीट देंगे तभी तो प्रोड़क्ट होगा होगा नहीं होगा येस लिखने का तरीका है अच्छा यहां पर बताईए रियक्टेंट में से हीट रिलीज हो जाएगा तब जाके प्रोडक्ट बनेगा बोलो बात यहां तक ठीक है क्या कोई परेशानी वाली बात नहीं है ना । बनेगा हुआ यहां प estaban हमें आएज भी जाएगा हें रियक्टेंट हो और यही सवाल पूझा भी जाएगा बात समझ के रख ना है थीक है ना? और दोसzt Reactant is going for product plus heat, इसको ऐसा नहीं समझना है कि सर्फ plus heat है तो endothermik और minus heat है तो exothermik नहीं, अगर minus है तो plus में ले जाए, तब comment करिए, तो plus में ले जाए, तब comment करिए, समझ रहे हैं? दोरों तरफ घुमा की देख लेना दोस्त, अगर रियक्टेंट में एड हो रहा है तो एंडो थर्मिक है रियक्टेंट में एड हो रहा है तो एंडो थर्मिक है रियक्टेंट में एड हो रहा है तो एंडो थर्मिक है रियक्टेंट से माइनस हो रहा है तो एंडो थर्मिक है बाबा समझ आया अंकल आंटी समझ आया जित एक और चीज मुझे और आपको बताना है ठीक है अगर माल लीजिए यह सब रिपर्जेंटेशन का तरीका है यहां पर बताइए कि हीट किसका ज्यादा है प्रोडक का की रियक्टेंट का प्रोडक का एक माल बताइए अगर ही इनर्जी ज्यादा है एच का मतलब इनर्जी कम होगा यह ज्यादा होगा इस्टाबिटी और इनर्जी का इन्वर्स रिलेशन पाया गया है वह स्टाबिटी और इनर्जी का इन्वर्स रिलेशन पाया जाता है तो अगर इनर्जी ज्यादा है तो स्टाबिल्टी कम होगी तो प्रोडक की स्टाबिल्टी कम होगी रियक् ज्यादा है कि प्रोड़क्त ज्यादा एस्टेबल है यहां पर लिखेंगे महराज reactants are more stable दिख रहा है ना reactants are more stable than product मुझे पूरा-पूरा भरोसा है कि clear हो रहा होगा reactants are more stable than product अच्छा जी reactants are more stable than product यहां पर बताएए जिसका इसका इनर्जी ज्यादा उसकी stability कम, यहां पर लिखेंगे product is more stable than reactant, product is more stable than then then reactant, अरे बोलो बात समझ में आई की नहीं आई, अरे हा ना बोलना पड़ेगा, मित्रों अब लाग जा कि आपको और अच्छे से दिख रहा हो, बोलो ठीक है क्या, बोलो समझ में आ रहा है क्या, हा यहां तक ठीक लग रहा है, एक बात और समझना चाहता हूँ, एक बात और समझना चाहता हूँ, graph, एक बात और समझना चाहता हूँ, graph, graph of endothermican, exothermic, ठीक है न, थोड़ा दिर side हो जाओ, side please, बिल्कुल, बिल्कुल, चलिए भईया, आगे बढ़ते हैं, मेरे प्यारे विद्यारतियों, graph से पहले, reactant से product, और यहां पर लिखा हो, delta H greater than 0, that means, यह endothermic लिखने का तरीका है, reactant से product, और यहां पर लिखा हो, delta H less than 0, that means, यह exothermic लिखने का तरीका है, यहां पर endothermic, और यहां पर exothermic, यह लिखने का तरीका है, last graph की बात कर लेते हैं, माल लिजिए, मैंने यहां पर left hand side पर energy रखा है, और यहां पर मैं क्या लख रहा हूँ, reaction coordinate, यहां पर energy, और यहां पर reaction coordinate, reaction coordinate का मतलब होता है, amount of reactant and product दिखा रहे है, reactant and product का amount दिखा रहे होते है, उसी तरह, तेम मैं यहां पर भी draw कर रहा हूँ, endothermic और exothermic लिए, endothermic left और exothermic right, चलिए, y axis पर क्या है, endothermic है सर, वो energy है, तो reactant यहां पर है क्या, बिल्कुल, reactant में energy जाएगी क्या, बिल्कुल, फिर product की energy बनेगी क्या, बिल्कुल, तो यह है बेटा HR, बिल्कुल सही, यह है बेटा HP, बिल्कुल सही, तो मेरे प्यारे विद्याब्थियों, यह HR और HP यहां पर आप देख सकते हैं, this is what HP, this is what HR is, product की energy जादा हो जाएगी, reactant की energy कंब हो जाएगी, यही तो endothermik है, लेकिन एक्सो थर्मिक में क्या होगा सर रिएक्टेंट की इनर्जी जादा और प्रोड़क्ट की इनर्जी कम सर रिएक्टेंट की इनर्जी जादा और प्रोड़क्ट की इनर्जी कम बोलो बेटा बात समझ में आए क्या यह रिएक्टेंट की इनर्जी हो गई है क्या ठीक है पर दोस्त इनरजी देना पड़ा है यह यहां पर इनरजी रिलीज रिलीज हुआ है एक्सोथर्मिक रियक्शन है बोलो हाँ बोलो हाँ किलियर है क्या अरे समझ में आ रहा है क्या ठीक है सर यहां तक हमने रियक्शन के दो पार्ट कर लिये हैं एंडोथर्मिक एक्सोथर्मिक ठीक है सर अब हम थोड़ा एकुलिब्रियम के और करीब जाते जा रहे हैं और एकु एकसन इनरी एढ्ड होंगा एकस तरमी करी घूर्य में और जर्म प्रदaysेग्स तरमिश माइनस होगा है लेस्थिंट तर्म यृौ एकस्व तर्मिक सबसे पहले हम इर्डीवर्सिबल की कहानी कहेंगे तब से पहले बेटा, Irreversible, अच्छा टॉपिक है, और फिर पढ़ेंगे बेटा हम Reversible, और आगे से Irreversible अब नहीं पढ़ेंगे, एक बार हम लास्ट बार यहां पढ़ेंगे, पूरे चैप्टर में, क्योंकि Irreversible में कोई भी Equilibrium नहीं आएगा, तो Irreversible की क्या बात करते हैं, आई एक इंसान होता है जो भूला भटका माल लिजे गलती हो गई है तो भूले भटके वो घर को वापस आ जाता है और एक ऐसा जिद्धे इंसान होता है कि नहीं भाई एक बार निकल चुके तो निकल चुके वो घर वापस लोटके नहीं आता है जो एक बार product बन गया और वो वापस reactant की तरफ मुँढ़के नहीं आ रहा है तो वो irreversible है लेकिन जो घर को वापस लोट जाए यही reversible होता है कि चलो कोई बात नहीं reactant से product बन गया कोई बात नहीं घर को वापस भी आ सकता है product से reactant बन सकता है वो है reversible अगर single direction में जा रहा है कि reactant से प्रोडक्ट बनने के बाद अब कोई रास्ता खुला नहीं है प्रोडक्ट कोई रास्ता वापस नहीं आ रहा है तो वह irreversible है the reactions which only proceed in one direction, the reaction which completes, उसी कोम कहते है, irreversible reaction, ठीक है न, a reaction, यहाँ पर लिखेंगे, a reaction which, a reaction which cannot proceed in, which cannot proceed in reverse direction, a reaction which cannot proceed in reverse direction, ठीक है न, दूसरा, a reaction, which, a reaction which cannot proceed in reverse direction, a reaction which, only, proceed in, single direction, reaction, दोनों मैं से कोई भी आपका चलेगा, बेटे दोनों मैं से कोई भी आपका चलेगा, कोई दिक्त वाली बात नहीं होगी, समझ में आ रही है बात यह बात, ठीक, वैसे reaction, जिसमें वापस आने की tendency ना हो, जो घर लोटके वापस ना आए, इसको हम क्या बोल देते हैं दोस्त irreversible reaction, ठीक, चले, next, अब इसके कुछ characteristics है, characteristics of irreversible, characteristics of irreversible, characteristics of irreversible, characteristics of irreversible की हम बात कर लेते हैं, आए, जो घर लोटके वापस ना आए, सबसे पहले, कि सर, यह single direction में जाता है, यह तो हमने लिख भी दिया, दूसरा, इट गोज फॉर कम्प्लीशन, इट गोज फॉर कम्प्लीशन, गोज फॉर कम्प्लीशन का मतलब है, कि reactant से पूरा पूरा प्रोड़क्ट बनेगा, अब एक बात जब पूरा प्रोड़क्ट बन गया, तो कभी भी reaction वापस नहीं आ सकता है, वापस आने की tendency यहीं है, कि भा सो यह complete हो जाता है, इसे लिए वापस नहीं आ पाता है, ठीक है जी, इट गोज फॉर कम्प्लीशन, ठीक है न, यहाँ पर लिखेंगे extent of reaction is 100%, extent of reaction is 100%, अभी हम बताएंगे वो कौन-कौन से reaction से, ठीक है, दूसरा, इसमें लिखेंगे कि generally takes place in open container, generally takes place in open container, समझाने की कोशिस करता हूँ, अगर नहीं समझ आए, तो थोड़ी देर के लिए wait कर लेना, रिवार्सिबल में जब हम close समझाएंगे तो वहाँ समझ में आ जाएगा, बट अब फिर से यहाँ समझे, माल लीजे, कोई reaction हो रहा है, और reaction वो खूले container में हम करा रहा है, open container में, और माल लीजे, बिटा, product gaseous बना, तो open container में रहे तो ऊड़ जाएगा, तो वापस कहां से आप आएगा, माल लीजे, a plus b is giving c plus d, और c gas है, तो c ऊड़ जाएगा, open container में है, तो c ऊड़ जाएगा, तो बिटा, अब c बचा ही नहीं, खतम ही ऊड़ ही किया ना, तो वापस कहा आएगा, तो open container की सबसे खास बात यह होती है, कि भाई साब ये तो बीचे आएगा नहीं, reversible होगा ही नहीं, उड़ जाएगा, उपर चला जाएगा, ठीक है, इसके example क्या होता है, तो सबसे पहले दोस्त इसका example हम देखते है, neutralization reaction, सबसे पहले इसका हम example देखते है, neutralization reaction, शा समझ आ रहा है क्या, नमोनो, reaction between acid and base, इसी कुद हम क्या कहते है, neutralization reaction, and form salt and water, वो अलग बात है, neutralization reaction का, अरे सर कोई भी सबसे basic वाले ले लो, HCl और NaOH, मुझे लगता है, class 6 में भी आप किसी से पूछोगे, तो ये बता देगा, मुझे बताईए, क्या कभी आपके salt plus water मिलाने से, एक acid और एक base मिल जाएगा, संभाव ही नहीं होता है, तो इसलिए, जब ये एक बार react हो गया, घर को वापस नहीं आ सकता है, जैसे कि माल लीजे, precipitation reaction है, तेकेंड एक्जामपल जो दो, neutralization reaction के बाद, इसको हम देते है, precipitation, precipitation reaction, मतलब, माल लीजे, कोई precipitate ही बन जाए, जैसे, ये भी एक्जामपल बड़ा simple है, NaCl plus AgNo3, यहाँ पर बनता है दोस्त, NaNo3 plus AgCl, आयन exchange reaction है, प्लस माइनस exchange हो गया, जो AgCl बनता है, बेटा, वो precipitate बना लेता है, मतलब, AgCl जो है, वो बीकर के नीचे जाके बैट जाएगा, वो precipitate बना लिया, नीचे जाके impurity जैसा बैट जाएगा वो, अब जब नीचे जाके चिपा गया, तो कहे को पीछे जाने जाए, आ यह क्या हो गया सर, जब बैट गया, तो वापस उठेगा नहीं, वापस reactant में नहीं आएगा, बात समझ में आ गया, ठीक है, अरे बोलो बेटा, समझ में आ रहा है, तो यहां तक तो सर, precipitation reaction भी समझ आ गया, मान लीजिए, third example में देता हूँ, decomposition reaction, मैं third example देता हूँ, decomposition reaction की बा आप इसको दूसरे तरीके से समझ सकते हैं, सर, गैस बना है, यह उड़ जाएगा, तो वापस आही नहीं सकता है, दूसरा, जब तोड दिया है, तो कहे को जोड़ोगे वापस, decomposition का मतलब टूट ना होता है, तूट चुका है, अब यह वापस जुड़ेगा नहीं, irreversible का process ह दोस्त, तीसरा, चौथा चीज, सर, आपके पास कोई जोलन जलाने वाली चीज, अब माल लीजिए, आप जला देंगे, ऐसा थोड़ी है कि कागज जला दिये, अब जलाने के बाद वो जो राख बचता है कि वापस कागज बना लोगे, नहीं, तो irreversible है, जो चीजे घर को वापस ना पाएं, वो irreversible हो जाती है, जैसे माली जी हमने hydrocarbon को, हमने क्या किया दोस्त, जला दिया, तो carbon dioxide और पानी बना, carbon dioxide उड़ जाएगा, या पानी अपना बैह जाएगा, जैसा भी हो, वापस नहीं आ पाएगा, तो जो घर को लोटके वापस ना आएं, वो क्या कहला जाते हैं, irreversible, और ध्यान दे, घर को लोटके वापस कौन नहीं आता है, irreversible, और क्यों नहीं आता है, 100% complete हो जाता है, वापस लोटके आने के लिए ध्यान रखे, 100% complete नहीं होना चाहिए, थोड़ा बहुत ही अभी, माली जैसे माली जै कोई एक लड़का है, माली जै कोई आप में से एक लड़का है, अंकल अंटी में से, कोई भी अंकल जी है माली जी, अंकल जी का एक्जामपल ले देते, अब अंकल जी विचारे बिगड़ गये, घर भाग गये, बिगड़ गये, अब घर वाली तब ही तक एक्सेप्ट करेंगे, जब तक completely नहीं बिगड़ा है अगर हो 100% बिगड़ गये, डाकू बनेंगे, क्रिमिनल बनेंगे, घर वाले वापस नहीं लेंगे, there is no reversible way, हाँ, थोड़ा बहुत बिगड़ा है, अभी बस थोड़ा बहुत ही शरारत कर रहा है, तो ठीक है, उसको घर पिलाके 2-3 थपड लगाएंगे, उस सुदर जाएग 100% complete हो जाएगा, तो reaction वापस नहीं आ सकता, हाँ, 100% से कम है तो ठीक है, कोई बात है, हाँ, उसको वापस लाने के tendency है, और ऐसा आंटी जी लोग खुसना होए, आंटी जी लोग भी उतना ही है, उनके साथ भी यही है, ठीक है न, चले, कई लोग बच्चे कर रहें कि सर, रिक दूसमनी पाले रे बेटे, लड़कों का दर्थ हम से चिपा है क्या है, चल आज़ा दोस्त, रिवर्सिबल की बाद हम बात करते है, रिवर्सिबल की, जो घर को लूट कर वापस आ जाए, जो लूटकर घर को वापस आ जाए, वही क्या है, रिवर्सिबल है, मतलभ a reaction as well as forward a reaction which can proceed in backward as well as forward is called reversible reaction a reaction which can proceed in backward as well as forward is called reversible reaction means इसका मतलब क्या है मतलब निकालिये बेटा read between the lines इसका मतलब reactant has the tendency to convert to product and product also has the tendency to convert into reactant जब दोनों आपस में घुल मिल सकते हैं तभी reversible होगा बेटे means reactant can change into product reactant can change into product and product can also change to reactant and product can also change to can also change into reactant बोलो बात समझ में आ गई अरे हां या ना बोलना पड़ेगा आई दूस्री चीज़ यहां पर आप देखेंगे बहुत important बात है कि बेटे जैसे माल लीजे आपके पास जैसे माल लीजे आपके पास यह एक reaction है बेटा a plus b इससे बेटा आगे बढ़ा था reaction और c plus d बना था जैसे ही c plus d थोड़ा बहुत बना इसका मन किया कि वापस हम घर को चलते हैं वापस reactant से reactant बनाते हैं है तो अगर ऐसा situation है कि रिच्टेंट से product भी बन सकता है product सब्सक्राइब बन सकता है इसे को हम operating action क्याते जिम और ही what सिब ethnic reaction में ही जिस रेटा बनेगा अगर उसा ब đãने रहा है इसी को equilibrium कहते हैं कि कि जिसलेट से आगे जा रहा है सी एक पीछे आ रहा है इसी को होगा है ऐसा कि कि रुकसा गया है सब कुछ सब कुछ सहवा नहीं है तो इसका मतलब क्यों ऐसा लग रहा है जिस रेट से आगे गया उसी रेट से पीछे आया माली यह दस प्रोड़क्ट में दस एडिशन किया तो प्रोड़क्स में से माइनस भी हो जाएगा दस रीक्टेंट की तरफ तो दस आगे भी बढ़ रहा है तो फो फ चली है तो कोल मिला कर जीरो तो फॉस लगेगा कर समझ ना चलिवाएसा यहां मगए है चलिए संवाथ चलियो है और हम कैक्टरिस्टिक según की करक्टरिस्टिक पढ़ लेते हैं so characteristics of reversible reaction characteristics of reversible reaction चीक है एक गाना सुन रहा था मैं तो मुझे बहुत अच्छा लगा तो मैंने सुचा आपको भी सुना दू चांद वाला मुखडा लेके सुना आपना ओके मामू जब प्लस क्लास में पता नहीं क्यों में लोग मामू बुलाते हैं I don't know why मैं साइद अंकल अंटी बोलता हूं तो फ्रस्टेशन निकालने की कोशिस करते हैं बट आपको लगता है आप अरे बात समझ में आ गई ठीक है सर समझ गए सर दूसरी यहां पर लिखेंगे यहां पर जो most important चीज है वो यह है कि बेटा बंद डब्बे में ही यह होता है क्यों अगर मालीजे खुला डब्बा ले लिया तो भाई साहब जो गैस बनेगा वोट जाएगा जो मालीजे वेपर बनेगा वोट जाएगा तो चीजे एसकेप आउट कर जाएगे तो चीजे जब बाहर निकल जाएगी तो वापस आने का सीन खतम हो जाएगा वापस तभी तक आ सकता है जब तारा का सारा प्रोड़क्ट वहाँ पर प्रेजेंट हो प्रोड़क्ट में से कुछ भी कम हुआ वापस आने की टेंडेंसी खतम कि इसी लिए ध्यान रखिए टेक्स प्लेस ने कुलूज कंठेनर लेकिन एक और बात में और फरय एक और मड़न वर भोडोड़ का हमने लिखह है जेनेरली इसका मतलब जरूरी नहीं हे इसका मतलब हरी नहीं है कि हमेज्था क्लोस कंठेनर ही हो ना कंठेनर ना क्लोस्ट कंटेनर क्यों ले रहे ताकि कोई चीज बाहर ना निकले उड़ना जाए समझ गए अगर माल लीजिए उड़ने वाला प्रोड़क्ट ही ना बने सॉलिडी प्रोड़क्ट बने लिक्विड प्रोड़क्ट बने वह वहीं भी जमा रहे तो इसे लिए लिखा गया है जेनरली आपको क्लोस्ट कंटेनर लेना होता है माल लीजिए कोई चीज एसकेप आउट ना करें तो कोई बात नहीं ओपिन कंटेनर भी भी करा लेंगे समझ गये ना ठीक है चलिए उसके बाद फॉर्ट वन में आते हैं कि दोस्ट यहाँ पे कैन अटेन एक्टिया एकंट क्या होना चाहिए याद करिए बेटा याद करिए इकटिया होना चाहिए तर एकटियूब्रियम के लिए जिस रेट से आ रहा है उसी रेट सी अगर जा रहा है इसी को हम equilibrium कहते हैं जिस रेट से आएगा उसे रेट से जाएगा समझ में आएगा यही equilibrium कहलाएगा ठीक जिस रेट से आएगा उसी रेट से जाएगा बोलो बेटा समझ में आएगा यही equilibrium कहलाएगा वही बात यहां पर है कि सर यहां पर आने का भी रास्ता दिख रहा ह रिवर्सिवल है ना आने का भी रास्ता दिख रहा है जाने का भी रास्ता दिख रहा है जिस रेट से आएगा उसे रेट से जाएगा अगर दोनों बराबर हो जाएगा यहीं equilibrium कहलाएगा बोलो बेटा समझ आएगा ठीक है सर तो can attain equilibrium rate of forward is equal to rate of backward होता है अभी और ज्यादा डिटेल में आऊँगा धीरे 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 समझा रहा हूं डॉंट वरी जिस रेट से बेटा A B में convert हो रहा है उसी रेट से B A में convert होगा तो अगर rate of forward rate of backward बराबर होगा इसी को equilibrium कहा जाएगा मेरे प्यारे वे द्यारतियों बात समझ में आएगा क्या अच्छा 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 जब rate of forward rate of बराबर होगा तो क्या होगा ऐसा लगेगा कि reaction रुकसा गया है थमसा गया है ठैरता गया है बट reaction रुका नहीं होता है reaction थमना नहीं होता है reaction ठैरा नहीं होता है ऐसा लगता है और यही लगने का आवस्था इसी को कहते हैं हम equilibrium लगेगा कि मुझे लगता है अब अब को कोई नियंद में जगा के पूछ तो आप यही बोलोगे ऐसा लग रहा है कि सब कुछ थम सा गया, रुक सा गया, ठायर सा गया यही लगेगा क्या? यही लगेगा क्या? इसी को कहते हैं बेटा, इकुलिब्रियों आईए, मेरे प्यारे विद्यारतियों, मैं आगे आपको और लेके चलता हूँ आगे और लेके चलता हूँ, समझ रहे हैं? आईए, अब मैं आपको एक एक ऍजामपल देता हूँ मैं आपको एक इक्जामपल देता हूँ यहाँ तक समझ आ गया, आप आते हैं, आईटल लगाएंगे बेटा, meaning of equilibrium क्या लगाएंगे दोस्त? meaning of equilibrium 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 का मतलब क्या होता है Meaning of Equilibrium आजाओ Meaning of Equilibrium H2 gas बहुत शांदर प्लस I2 gas बहुत शांदर It gives twice HI gas बहुत शांदर Amazing H2 gas plus I2 gas gives twice HI gas आप देखिए माल लिजे कुछ reactant होंगे माल लिजे बेटा कुछ आपके पास reactant होंगे कुछ अभी तो product 0 होगा न माल लिजे दोस्त यहाँ पे आपके पास reactant के 100 mol थे 50 mol I2 I2 कुछ भी मान सकते हैं आप 100 mol माल लिजे total reactant थे आपको अगर यह बात नहीं पता है तो समझ लिजे काइनेटिक्स में आता है कि rate is directly proportional to concentration यह अगर नहीं पता है तो यह समझ लिजे काइनेटिक्स में पढ़ाया जाएगा rate is directly proportional to concentration कि सब्सक्रयूंत अब ही रीक्टेंटिक्स का रीक्त्रेंटिक्स का रेट बहुत ताजी से ही तो relevant बहुत प्रोडक्ट करेगा क्योंकि रीयक्ट्रेंट्री जादा है और प्रोडेक्ट्सक्रेश्य निसाव से नव्य हुआ तो है यह बनेगा सर 10 किर मलीजे यह 80 हुआ तो यह बनेगा सर आपके पास 20 मौलीजे सरवी साथ हुआ तो यह बन जाएगा 30 मालीजे सर यह साट हुआ तो यह हो जागा 80 यह हो जागा 10 तो यह हो जागा 90 अरे बात समझ में आ रही हो जीरो तो यह हो जागा 100 ऐसा ही होगा चलिए मैं इंतना cases ना लेनी के बजाए मैं आधे cases में आपको समझाता हूं अगर माल लीजिए वह 100 यह 0 हो जाता और हो जाता माल लीजिए बेटा यह 0 हो जाता और यह 100 हो जाता तो क्या यह इर्रिवर्सिब्रीम की बात करें इकलूब्रियम हमिशा reversible में आएगा तो इसलिए मैं आपको बताता हूँ इसलिए मैं एक example बताता हूँ दिखिया रियक्टिंट साइड में क्या concentration कम हो रहा है रियक्टिंट साइड में concentration कम हो रहा है बोलो हाँ ठीक है सर बिल्कुल है सही बात है और product side में concentration बढ़ रहा है और product side में कंसंट्रेशन बढ़ रहा है बिल्कु सही है प्रोड़क्ट साइड में कंसंट्रेशन बढ़ रहा है अब सुनो अगर कंसंट्रेशन कम हो रहा है तो क्या रेट भी कम होगा क्यों अगर कंसंट्रेशन कम हो रहा है तो रेट भी कम होगा क्यों कानेटिक्स कहता है और अगर कंस यज़्य और से लिक्षेंट धीरे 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 बढ़ेगा एसा लगेगा कि इसकाtery Bombs को रहा है दो इसकाуется रीट कम होगा और इसका rate बढ़ेगा एक तरफ से जिस पर यह दोनों बराबर पाए जाएं ऐसी अवस्था जिस पर यह रोट बराबर पाए जाएं इसी को क्या कहते हैं equilibrium कहते हैं the state the moment the state of the system where rate of forward is equal to rate of backward it is called equilibrium equilibrium और जब भी rate of forward rate of backward होगा तो क्या होगा ऐसा लगेगा कि सब कुछ रुकसा गया है थमसा गया है ठहर सा गया है लेकिन रुका नहीं है ठहरा नहीं है यही होता है तो इसी लिए बेटा इसी को कहते हैं equilibrium equilibrium the moment the state the moment at which rate of forward reaction reaction रुका है क्या reaction नहीं रुका है reaction चल रहा है चल रहा है चल रहा है चल ला है जिस rate से आगे चल ला है उसी rate से पीछे चल ला है तो दोनों चल ला है reaction रुका नहीं है हाँ रुकसा गया है क्यों जिस rate से आगे चल ला उसी rate से पीछे भी चल सब कुछ constant लग रहा है बोलो हाँ सब कुछ class में रटवा दूंगा tension मतलो सब कुछ class में याद करा दूंगा tension मतलो तुम पंस नीट का पड़ाओं और कुछ नहीं पड़ाओंगा जही वाले बच्चे नाराज हो रहे होंगे पर कोई बात नी बेटे उसके लिए कुछ हलक से बयोस्था करेंगे ठीक है लेकिन यह पूरा पूरा exactly नीट का है जो कोटा में आपको पड़ाया जाता है इससे बहतर नहीं मिलेगा ठीक है तीन चार लाख में का फ्री में ले लो तो ही अच्छी बात है मुमेंट एट विच मुमेंट लिख दिया कि मैंने मुमेंट मुमेंट सब्सक्राइब इतना थमसा गया ठैर सा गया हो गया ऐसा लगता है ऐसा होता नहीं है इसी को एकिलुब्रियम कहते हैं चीक है साइड हो जाओ चली ठीक है अच्छे बात बताईए मैं कह रहा हूं कि रेट जीरो हो गया एकिलुब्रियम कहां से आएगा बाई इकिलुब्रियम के लिए तो रुक नहीं होगी एईसा लगना चाहिए को रुक गया रेट जीरो नहीं होगा रावर होगा ध्यान देक्या बोला इकिलुब्रियार्म के लिए रेट बर इककिलूब्रियम के लिए द बराबर होगा कि एक और बात जोकि बाद में आएगा लेकिन यहीं पे मैं आपको clear हो कर रहा हूँ क्या एक बात बताईए concentration का बराबर होना जरूरी है नहीं देखो नहीं है यह 60 है यह 40 है concentration का बराबर होना जरूरी नहीं है मैं तो rate का बराबर होना जरूरी है concentration same रहेगा 60 है तो 60 ही रहेगा कि एशा लगेगा कि दाओ और ब्रेट से हो रहा है। 60 में से जितना कम हो रहा है। 40 में से उतना नहीं बढ़ जा रहा है। फिरम ले तो इससे यह कम हो रहा है उसी रेट से बढ़ जा रहा है ते जब रहा है कि रूख सा गया है थमसा गया है अब रूखा नहीं है थैमा नहीं है तहरा talkin क्لب के लिचा अब आते हैं दोस्त आपके पास रेट बराबर होगा लेकिन यहीं पे देख लेते हैं concentration एक से रेट बराबर होगा रेट एक से कंसेंट्रेशन बराबर हो यह गैरेंटी नहीं है यह गैरेंटी नहीं है कि बोलो वाई साब हेलो कैसन बार ठीक बार अरे कैसन बार रेट बराबर हो यह जरूरत यह गैरेंटी नहीं है हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है अब हम समझाएंगे न काहीं परसान हो रहा है समझाएंगे कहां भाग रहे है रेट वा थो समझा गया न अब कंसेंट्रेशन वह पाते हैं पहले गराफ बना लेटे फिर कंसेंट्रेशन गराफ बनाके समझा देते हैं आइए सर एक ग्राफ सिस्टम हम बहुत बढ़ियां ग्राफ बहुत अच्छा से सर कई बार ना एक ग्राफो आना चाहिए मैं MON ठीक ना चलिए सर्वाइ एक्सिस पर हम रिच्ष 2007 mom पर देड से यहां पर हम रख देते हैं रेटको और यहां पर साराम रिच्षेंद हो ताइम रख दो इसको मैं reactant लिख रहा हूँ इसको मैं reactant लिख रहा हूँ और यहां पर मैं product दिखा रहा हूँ सर प्रोड़क्ट का concentration 0 तो rate is directly proportion to concentration तो rate is also 0 तो reactant ज्यादा है ना तो सर रियक्टेंट ज्यादा है तो कम होगा ना इसका धीरे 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 हाँ जी product बढ़ेगा तो reactant सर कम होगा product बढ़ेगा ना धीरे धीरे अरे सर इसी को तो हम क्या कहते हैं जिस अवस्था पर जाके rate वा बराबर हो जाए इसी को हम equilibrium वह कहते हैं ना जिस समय पर जिस छण पर जाके दोनों बराबर हो जाए इसी को हम क्या कहते हैं टी इक्विलिब्रियम इसी को हम क्या कहते हैं टी इक्विलिब्रियम यह क्या है पॉइंट ओफ इक्विलिब्रियम इसको बोला जाता है क्या बोला जाता है पॉइंट ओफ इक्विलिब्रियम उपर वाला क्या है जो कम हो रहा है फारवर्ड रियक्शन कम होता है बैकवर्ड rate versus time graph किसके लिए equilibrium के लिए rate बराबर होगा concentration की guarantee नहीं है rate बराबर होगा concentration की guarantee नहीं है कि बराबर हो के नहीं हो constant हो जाएगा रुकसा जाएगा थमसा जाएगा ठायर सा जाएगा concentration रुकसा जाएगा थमसा जाएगा समझ रहे constant हो जाएगा आते हैं बात करते हैं concentrate. पहला graph लिख लिए ऑगा और सब लोगों ने पहला graph लिख लिख लिए होगा सब लोगों ने Rate of forward is equal to rate of backward जिस समय पर rate of forward, rate of backward बराबर हो जाएंगे इसी को हम क्या कहते हैं इसी को हम कहते है, जिस समय पर जाके rate of forward rate of backward बराबर हो जाएंगे, इसी को हम equilibrium कहते हैं, अब ये हो गया आपके सामने graph, rate versus time graph, अब आते हैं concentration versus time graph, अब आते हैं बेटे graph, वो भी concentration versus time, graph वो भी concentration versus time, concentration versus time graph आपको बताना है, आईए के करके समझते हैं, कंसेंट्रेशन वर्सस टाइम ग्राफ की बात करते हैं यहां वाई एक्सिस पे हम रखते हैं और एकसेक्सिस पे हम सर टाइम रख देते हैं वाइकसिस पर सा इकसेक्सिस पर पर, हम थाइए और हम यूट पूज समता है क्या वाइक एक कंसेंट्रेशन एक से कंसेंट्रिह एक से रख रहे हैं काई मख़ीजिए कोई एक क में फोड़ा है चलिए चलिए जोगी प्रोडक बन रहा यह नीचली 100 अच तो 20 कम होगा तो 20 बनेगा अब हो सकता है कि इसके 20 कम होने से रेट बराबर हो गया हूँ हो सकता है गाहिए तो होगा सुसраст एक असी पहले सौ था और सौ से सरे दे घर दे दीड़ी दे दे देखएगा वो कम हो चूर। कि प्रोड़क्ट पहले दीरो ठाग्या और धीरे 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 बढ़ते भढ़ते बढ़ते बोर्ट पे ढगा कि तर यहाँ पे यहीए отличy यहाँ पे यहाँ जाके यहाँ पेज concentration constant हो गया है equilibrium का definition क्या है यह क्या है यह क्या है अनेक अचाडमी प्रॉडी जी यह क्या है वो तो बाद में आना था आजयो तो दोस्त यह देखेगा मेरे दोस्त हाँ सर यह 100 से 80 पे आया और यह 0 से 20 पे गया यह बढ़ गया का और यहीँ पर किया च्किलीप्रियुम का सारी कि अटा है एकिलीप्र बराबर होगा तो म definisions to accomplish चीज़ सौस्ट नियुज सी गिया और यह 0-20 तब ही रेट बराबर हो गया सब्सक्रामाइट हो सकता है ऐसास तो होगा हुआ लगता है जब वो 100 जाया स्टेंट और यह गरहंटी है यहां पर लिकिए कंसे इन कॉंस्टेंट होगा जो भी होगा वो इन तो ऊसित ही रहेगा का सुगे फोगे आला को तो फसे तरैंस आइए बोड़ेशन कॉंस्टेंट i read यहाँ पर आए हैं गां सेंट बेडरेशन कॉंस्टेंट होगा गैरेंटेट इंग जो भी होगा ये साठ है तो साठ ही रहेगा ये 40 तो चालीस ही रहेगा मनें मैंने बोला रॉकसा जाएगा थमसा जाएगा ठैर साजए जहांप वहीं पर वैसा कवैसा रह जाएगा पानी क यहां पर दिखेंगे कंसेंट्रेशन वाइस स्टेशन अगे यह तरीका होता है ठीक है यहां पर यह देखेंगे सर्ट्रेशन लिखने का हो गया है डाटेट नाइन के बाद स सा आपके पास अफ रीयक्टेंड यहाँ पर का कंसेंट्रेशन ज्यादा है एस कंपरड़न का ?」段का कंसेंट्रिशन थूँति आई यहाँ पर देखेंगे र्यों जो है मघ्यदák साव साहिफ इस वे दूसरा केस लेते हैं गार यह सो से कम होते-घ़ोगे 20 हो गया तो रिइकेटेंट सर कम हो गया बहुत ज्यादा, प्रोड़क्ड बहुत ज्यादा भड़ गया, जितना कम हो उतना बढ़े जाएगा तो उसी चीजर को समझाते हैं तर खंसेंट्रेशन जो एक होते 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 ज़ने कहां बीस पिया गया कि यई है कि उसी तरह है जो हमारा प्रोडक्ट है वो बढ़ते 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 कहा चला गया जाए ही अधिम हो ह्या प्रोड़क की कंसेंट्रेशन ज्यादा होगी एस कंपेर टू रियक्टेंट की कंसेंट्रेशन ज्यादा होगी एस कंपेर्ट टू रियक्टेंट की कंसेंट्रेशन को सो से कम होते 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 50 पे तीसरा केस कम भी हो सकता है ज्यादा भी हो सकता है बराबर भी हो सकता है लेकिन equilibrium कब आएगा जब concentration constant हो गया ग्रोड़क्ट की concentration is equal to reactant की concentration टीड़न की सnt प्रूटक्ट की सकता है क्या वाला समय जब के बाद रियक्शन आपका Homic isön डियो गया है इवा इकिलिब्रियम आ गया इस 누iba है तो चार ग्राफ है जो कि आपके इकिलिब्रियम है कि रिंट हमेशा बराबर होगा कंसेंट्रेशन हमेशा कॉंस्टेंट होगा यह बात आप मान के चलिए ठीक है रेट हमेशा बराबर होगा लिखेंगे एकुलुब्रियम के लिए रेट हमेशा बराबर होगा समझ में आ गया and concentration हमेशा constant होगा concentration हमेशा constant होगा ठीक है concentration कम ज्यादा और बराबर हो सकता है concentration कम ज्यादा कम बराबर हो सकता है concentration कम ज्यादा कम बराबर हो सकता है ठीक है concentration कम ज्यादा बराबर हो सकता है लेकिन यह है कि हमेशा हमेशा constant होगा जितना भी रहे कम रहे तो constant बजादा रहे तो constant बराबर रहे तो constant ही लेगा डू लेगा नहीं जितना concentration होगया उतना ही रहेगा आईए, अब आते हैं, सर, ये graph से कई बार आपके सवाल दिख जाएंगे, PYQ बस खोलोगे दिख जाएंगे, अब आते हैं सर, characteristics of chemical equilibrium, characteristics of chemical equilibrium, तो सर, chemical equilibrium की characteristics की हम बात कर लेते हैं, आईए, सबसे पहले, बहुत जानदार, बहुत शानदार, बहुत धमाकेदार concept है, लिखी, एक करके, जो चीज़े हम ने पढ़ी, उसी चीज़ों को हम point wise लिखे जा रहे, ठीक है, theoretical point है, लिखना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, या pen चलाने का काम है, का इस दन बा, सो तो नहीं गया है, ठीक है, चलिए, the concentration of reactant will decrease, the concentration of reactant will decrease, ऐसा क्यों बोल रहो, अरे सर, खर्च बना, and concentration of product will increase, and concentration of product will, obviously, concentration of product will increase, सब धीरे-धीरे product बनता चला जाएगा, तो concentration बढ़ जाएगा, and when both becomes constant, जब concentration की बात हो रही है, when both becomes constant, then equilibrium is attained, when both becomes constant, then equilibrium is attained, when both becomes constant, then equilibrium is attained, okay, concentration constant, C, C, concentration for C, concentration for constant, C for concentration, C for constant, C for constant, ठीक है, सर, आच्छा, दूसरा theoretical point, equilibrium थमसा गया है, रुकसा गया है, ठायर सा गया है, सर, बस करो, सर भट जाएगा, इतना बार थमसा गया, है ना, equilibrium, dynamic nature का होता है, थमसा गया है, थमा थोड़ी ना, है, रेट बड़ रहा है, रेक्षन आगे भी जा रेक्षन बचा़ी है, रेक्षन चल रहा है, चल लेकिन जिसaden camera से आगे चल आगे चल, लाइया ही तो equilibrium है ऐसा लग रहा है कि सब कुछ रुख गया बट रुखा नहीं है ऐसा लगता है चलो अब दुबारा रिपीट नहीं पता है नहीं थम्स आ गया रुखस आ गया कितना पसंद आ गया सर आपको चलो आजाओ equilibrium is dynamic in nature equilibrium is dynamic in nature and and none of the forward and backward reaction stops and none of the forward and backward reaction none of the forward and backward reaction stops ठीक है नन अफ दो forward but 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 both are moving at but both are moving at same rate कौन से बोथ अरे forward and backward both are moving at same rate hence no change is observed ऐसा लगता है कि थमसा गया है रुखसा गया है थहरसा गया है बट ऐसा लगता है इसलिए करें हैंस no change is observed but change होता है ठीक है जिस रेट से आगे बढ़ रहे है उसी रेट से पीछे जा रहे है बट चेंज इस आप्ज़र्व नो चेंज़र्व चलिए नेक्स्ट तीसरा सर्क अंसंट्रेशन की बात हो गए equilibrium डायनीमिक नेचर की बात हो गए rate की बात करते है rate of forward reaction decreases क्यों भई अरे सर concentration decrease होता है न और kinetics कहता है कि rate is directly proposed to concentration so rate of forward reaction का होता है rate of forward reaction decreases and rate of backward reaction increases and rate of backward reaction increases and rate of backward reaction increases चलि बत rate of backward reaction बत् when both becomes equal but when both becomes equal then equilibrium is attained जब दोनों बराबर हो जाएंगे जब दोनों बराबर हो जाएंगे जाएंगे सबस्क्राइंगे ग生都茶 बराबर कॉंस्टन तकर एक कंसंटरेशन कंसंटरेशन रेट इक्वल कंसंटरेशन कॉंस्टेंटर capable के क्योंके cute mówiner एक असे जर नहीं टैर्सा गया है बट रूका नहीं यह ठाइराम भाए बोलना हलके, हलके, बोलना हलके, कमेंट्स में, समझ आया क्या, साइड सर, साइड सर, सर, साइड सर, ठीक है, चले, यहाँ प्याते हैं, आपके syllabus के हिसाब से, equilibrium is only established, equilibrium is only established in, in reversible reaction, कैसन बा, obviously न, rate of forward और rate of backward को बराबर होना पड़ेगा, तो equilibrium हमेशा only one direction में established होगा, equilibrium is only established in reversible direction, अरे बोलो, ठीक है सर, यह तो बड़ा चिंदी सा है, equilibrium obviously reversible में होगा, तभी तो rate of forward और rate of backward आएगा, अब ही तो rate of forward और rate of backward आएगा, आओ, आजाओ, पिफ्ट केस, important case, last case of characteristic, आईए, equilibrium can be, can be, attend from both direction, equilibrium can be, attend from both direction, obviously, आरे, जब को RF मान लो, इसको RF मान लो, बात तो एक ही है ना आ, ऊपर वाले को RF मान, नीचे वाले, को दोनों तरफ से आप मान सकते हो, इसको product मान सकते, इसको reactant मान सकते, इसको reactant मान सकते, इसको product मान सकते, दोनों तरफ से हो जाएगा, ये वाला important है जो मैं आब लिखा रहा हूँ, equilibrium cannot be affected by, equilibrium cannot be affected by catalyst, equilibrium cannot be affected by catalyst, ठीक है, हाँ, catalyst only decreases, catalyst only decreases, ठीक है न, only decreases or increases, catalyst only decreases or increases, time of equilibrium, equilibrium लाने का time पस घटा बढ़ा सकता है, जैसे, मान लीजे, मैं आपको यहाँ पर time के साथ उसका graph बना के बताता हूँ, ये क्या है आपके पास, rate of reaction, ROR, और यहाँ पर मैं time लिख रहा हूँ, मान लीजे, rate of forward और rate of backward पराबर हो गये, और आपके पास reactant और product constant हो गया, तो उसके बाद आपके पास आ गया है, equilibrium आ चुका, शांदार equilibrium आ चुका, अब आईगे, जैसे हैं हम catalyst डालेंगे, मान लीजे, वो positive catalyst है, तो क्या करेगा, सर इसको fast कर देगा, rate of forward को fast कर देगा, ये देखेंगे सर, वो क्या करेगा, rate of forward को fast कर देगा, वो क्या करेगा सर, rate of forward reaction को fast कर देगा, वो क्या करेगा सर, rate of backward reaction को fast कर देगा, अब rate of forward rate of backward पास करें तो होगा क्या सर समय से पहले ही equilibrium आ जाएगा यह normal time of equilibrium है T normal equilibrium और यह क्या है T positive catalyst यह time है equilibrium का positive catalyst के साथ अगर वही माल लीजे negative catalyst हो अगर वही माल लीजे negative catalyst हो तो क्या करेगा सर rate of forward को भी कम कर देगा धीरे कर दिया और rate of backward को भी धीरे कर दिया तो यह फिर से एक time आ जाएगा यह फिर से एक time आ जाएगा negative catalyst के साथ मतलब catalyst में equilibrium को कोई चरचर नहीं कर पाया हाँ positive catalyst negative catalyst है यह हुआ कि सर एक पहले करा दिया यह बाद में करा दिया समय था समय से पहले और समय से बाद बस यह है reaction को fast और slow कर सकता है that's it reaction को fast और slow कर सकता है that's it ठीक है तो characteristics of chemical equilibrium हो गए आपके characteristics of chemical equilibrium हो गए एक second फिर पढ़ना है दोस्त आपको active mass और active mass के बाद फिर आपको कुछ numericals करने है फिर आपके पास आएगा law of mass action फिर उतके numericals करने है और active mass सोच रहा हूँ पढ़ा दो बट चुकिए गंटे 20 मिनिट हो गए तो दोस्त तेंक यू सो मच फॉर ज्वैनिंग इससे पहले कि आप अलवीदा कहो आपके एक फाइदे का सौधा बताता हूँ आपके लिए फाइदे का सौधा ये है एक सिकनल आपके लिए फाइदे का सौधा ये है मैं टेलीग्राम में ये शेर कर दूँँ आपको या जो भी PDF है अन Engineering, Medical, सब, सब, सब दे सकते हैं, देख लिए यहां पर लिखा हुआ है, ठीक है ना, अपना भाई का जो कोड है, भाई का कोड क्या है दोस्त, बाहु बली है, ठीक है ना, तो भाई का कोड लगाई है, और वहां पर आपको आत्मा की बहुत सांती मिलेगी कोड लगाने के बाद एक चीज तो गैरेंटी है कि आत्मा की सांती है, आत्मा की सांती के लिए दोस्त, बाहु बली कोड लगाई है, और यहां पर फ्री में इन्रॉल्मेंट पाई है, और अनेकाडमी प्रोडीजी में 20 लाख तक का कॉलेज ग्रैंट मिलता है, यह बहुत अच्छी चीज है, मतल अप दे टेस्ट ऑन 29 जनवरी और 13 फेवरी, ठीक है न, दो मोका है आपके पास, रैंक वन को मैकबूक एर, एपल आइफोन, एपल आइपैड एंसो एंसो मिल रहा है, उसके बाद दोस्त, शिडूल आप एक बार इस स्क्रीनशॉट लीजे, शिडूल एक बार आप इस स्क् अगर आप नीट यूजी के बैचेज में आना चाहते हैं, तो यह सब आपके पास बैचेज हैं, अलफा अफा लीडर्स, आइए और पढ़िये, अब भी फिर भी आप चाहते हैं कि दोस्त, रितुमाहम से बायो टेकनोलोजी पढ़ना चाहते हैं, आइए पढ़िये, और सर से, सर से, गुर्मीद सर, आइफा आम नॉट रॉंग, तो सर से आप इलेक्ट्र स्टाटिक्स पढ़ सकते हैं, ठीक है दोस्त, उमंग बैच है, 2022 के लिए यह भी पढ़ सकते हैं, दोस्त, आस का डाउट फीचर है वहाँ से आप, डाउट अपना पूछी अन अकाडमी पे, प्रिंटेट स्टडी मिट्रियल और आइकॉनिक सब्स्क्रिप्शन मिलता है, ठीक है दोस्तों, अच्छा और क्या है, नीट यूजी मेगा कॉमबैट में, पांच कडोर रुपे का रिवाड मिलता है, बहुत बढ़िया दोस्त, तो ये भी आप ले सकते हैं, पैटालीस मने सब्सक्राइट भी है, वेरी गुड दोस्त, घोल्ड, सिल्वर और ब्रॉंज मेडल्स भी आपके पास टॉप त्री रैंकर्स और सर्टिफिकेट्स मिलेंगे आपको, विजिक्स कमिस्ट्री बायोगा, सिलेबस देख लीजे, क्लास 11, क्लास 12, क्लास 13 के लिए है, मैं को अब आगे पे active mass पढ़ना है, तो वो अगली क्लास में पढ़ेंगे, लिख के बस heading लिख के छोड़ दो, active mass पढ़ना है, active mass, law of mass action, फिर के equilibrium का derivation, फिर के equilibrium पे questions, फिर KPKC में घुसेंगे, फिर KPKC के units वगरे में घुसेंगे, और फिर मज़दार चीज आएगी और, चीक ह आप बहु बली code लगा के, अने Academy पे कोई भी subscription ले सकते हैं, हम लोग बहुत तगड़ा धासू mentorship program लाँच कर रहे हैं, तो वो वाला आप देख रहे हैं, एक एक chapter को हम 20-20 बास revision करा रहे हैं, बच्चों को, ताकि हमारे ही बच्चे टॉप करें, और तो कहीं देखें ही ना, यह चीज़ें आने Academy पे आपको मिलती हैं, तेक यू सो मच, टेक केर गाइस, बबाई, विल मीट यू इन दे नेक्स शेशन अगेन, तब तक के लिए, शेर करिए, आप टैग करिए, और फेवरिट, हम मुझे जरू टैग करिए आप हर जगे, तेक यू सो मच, टेक केर गलाओ, बए गयू इन दे, आप बाई, आप हरम भीज़ें से लिए पलाओ, विल मुझे करिए ऑार टैप्न, पैसेार कि झाप, प्लाओ, तबूर से ने रू टैज करिए, बाई, थाइन थरू